तीस्रा कारेकाल कैसा होगा, क्या तैयारया होगी, किनकी मुद्दों पर, किनकी चीजों पर ज्यादा काम हो सकता है और एक बार फिर से प्रधान मंत्री नरिंद्र मोदी प्रधान मंत्री पद की शपत लेनी की तयारी कर रही है तीसरा कारेकाल कैसा होगा, क्या तयारिया होगी, किन-किन मुद्दों पर, किन-किन चीजों पर ज़्यादा काम हो सकता है देखें नरिंद्र मोदी और भारते जन्ता पार्थी ने लोगसभा चनाव में भारी जीत की उम्मीद की थी हाला कि नतीजे कुछ और ही रहे मोदी ब्रैंड को कहीं न कहीं जटका लगा है या फिर ये कहें कि ब्रैंड मोदी को जटका लगा है देखें पिछले लोगसभा चनाव की मकाबले कम हुई सीटों के बावजूद मोदी को मिली तीसरी जीत का असर भारत के लिए वैश्विक मंच पर बहुत महत्तपूर्ण रख सकता है ब्रिटेन स्थिथ थिंग टांग शेटम हाउस में दक्षन एश्या के जो रिसर्चर्स हैं वो कहते हैं कि विदेश नीती के मोर्चे पर चाहे वो मजबूर जनादेश से आएं या कमजोर से भारत को निवेश के लिए आकर्शक गंटव्वे बनाने की प्रात्मिक्ता का अपना लक्षय है वो हांसिल करकर ही रहेंगे बीजोपी के घोशना पत्र का ज़रा जिकर कर लेते हैं बीजोपी का घोशना पर भारत को ग्लोबल मैनिफक्चरिंग हब बनाने की बात करता है और यहाँ पर रिसर्चर्स मानते हैं कि अगले पांस साल के कारिकाल में इस लक्षय को हांसिल करने के लिए बड़ा प्रयास किया जाएगा हाला कि बीजोपी की लगातार ये तीसरी चुनावी जीत पश्चिमी देशों के लिए आशा और साथी साथ साबधानी लेकर ज़रूर आई है ये वैश्विक स्तर पर मैं बात कर रहे हैं कुछ जानकार ये कहते हैं कि मोदी की विदेश नीती और जादा मजबूत होगी ये हिंदुत की उनकी मूल विचारधारा के इर्दगर्द भी घूम सकती है आपको बताते कि यहाँ पर कुछ ऐसे जानकार है जो ये कहते हैं कि हम इससे अभी भी सहमत नहीं है कुछ सहमत है लेकिन कुछ सहमत नहीं है उनका कहना है कि उन्हें उमीद है कि अन्डिय की तीसरे कारेकाल में विदेश नीती में कोई खास बदलाब नहीं आएगा क्योंकि हम जो भूर आज़ितिक बदलाब देख रहे हैं वो सराशनात्मक है यहीं बदलाब भारत को अपनी ताकत बढ़ाने में मदद कर रहे हैं कमजोर होतें अमारिका, विस्तारवादी चीन और विद्रोही रूस साहुक रूप से वेश्विक परिद्रिश्वे पर भारत की केंदरी भूमिका को बढ़ाते हैं वहीं दूसरे तोर पर देखा जाए तो आरती खिलाडी के तोर पर मोदी के नेतित में भारत का उदय निर्विबाद हुआ है विश्लेश्वकों का कहना है कि चीन के खिलाफ सुरक्षा कवच के तोर पर अमारिका के साथ भारत की साज़ेदारी अगले पांच साल में और जादा मजबूत होने की उमीड है हाला कि इसके मजबूत होने के साथ ही लोगतांतरिक गिरावट के बारे में चिंताई भी है विश्रेशकों का कहना है कि मोधी जानते हैं कि वैश्विक मंच देश की लोगतांतरिक साह के बारे में बात किये बिना वो अपनी वैश्विक महतवकान शाहों को हासिल नहीं कर सकते उधारण के लिए ठीक एक साल पहले जब नरेंटर मोधी अमारिका कहते हासिक राशनितिक दौरे पर थी तो सतर से जादा सासदों ने अमारिकी राश्पती जो बाइडन को एक लेटर लिखा था अब इस लेटर में आग्रे किया गया था कि बाइडन मोधी से भारत में लोगतंत की गिरावर्ट और प्रेस की आजादे के सुकरने पर चिलता व्यक्त करें हाला कि साथ नहीं है कि क्या बाइडन ने मोधी के साथ नीजी तोर पर हुई चर्चामिन चिंताओं के बारे में बात की है या नहीं हाला कि सारवजनिक तोर पर मोधी का स्वागत एक नायक जैसा हुआ इससे भी एहम बात ये है कि मोदी ने गर्थ के साथ भारत की लोकतंत्र की जर्नली भी कहा था वही कुछ और लोग मानते हैं कि भारत की दुनिया में लोकतंत्र की छवी बेहद एहम है उदारवाद में गिरावट आई है लेकिन चुनावी लोकतंत्र मजबूत बना हुआ है ऐसा इन चुनावों से स्पष्ट हुआ है इस तरह कि चुनावी प्रतीस परधा से भारते नतित को काफी संभामनाएं हासिल हुई है बले संस्थाएं कमजोर हुई है मौलिक सुतंत्र में कमी आई है और सरकार के दवनकारी शक्तियां बड़ी है चुनावी लोकतंत के बनियादी नियमों का पालन बीजेपी के हित में ही है अब ऐसे में सवाल क्या नतीजे भारते लोकतंत की जीत का प्रतीक है या ऐसे चनौतियां पैदा होंगी इस चनाम में पक्षपात की जो आरोप लगे है ऐसा नहीं है कि पश्चिमी देशों में इस पर ध्यान नहीं दिया गया हो इसमें विपक्ष के दो मुख्य मत्यों का गिरफतार होना, कॉमिस पार्टी के बैंक अकाउंट का फ्रीज होना और बीज़ेपी के पक्ष में अलक्टोरल बोंड का जाना शामिल है अब इसके अरावा मोदी को अपने चनावी अभिहान के दोरान इस्लामफोबिया बयान बाजी के लिए भारी अलूचुना का भी सामना करना पड़ा है वैशना यानि की जो रिसोर्चर्स हैं वो कहते हैं कि इस तरह के और समाने विभार के बावजूद विपक्ष ने अच्छा प्रदर्शन किया है वो कहते हैं इसमें कोई संदे तो है नहीं कि चनावी मिखेल का मैदान विपक्ष के खिलाब जुका हुआ था बले आप इसे किसी भी तरह देखे चाहे वो इलेक्षन फाइनसिंग हो जाँच एजनसियों का अस्तमाल हो मीडिया का प्रभाव हो या अपिक्षा कृत्र शांत चुनावायोग अनसभी चुनावी के बाद विपक्ष ने अपिक्षा से बहतर प्रदर्शन किया है वहीं कुछ लोग इस बात को सुविकार नहीं करते निश्चित तोर पर शुनाव बिना विवाद के नहीं रहे लेकिन हम यहाँ जो देख रहे हैं वो यह है कि भारते का अदर्श लोगतंतर नहीं है लेकिन यहां लोगतंतर तो है ही प्रक्रियात्मक्स तर पर भारते लोगतंतर काफी हद तक बरकरार है हाला कि पश्चिमी देशों में अक्सर मोधी के तीसरे कारेकाल के तैद भारत में लोकतांत्रिक मुल्य के शरण होने के बारे में चिंताव्यक्त की जाती रही है करें टिपनी कारों का मानना है कि अमेरिक और दूसरे पश्चिमी देशों की सरकारे मोधी के पिशले 10 साल के कारेकाल की ही तरहा लोकतंत को कमजोर किये जाने की बात को नजर अंदास करने के लिए तयार होंगी और मोदी के अलोशना को भारत के ही लोगतांतिक संस्थानों पर छोड़ देंगी इसकी अपनी चिंताएं हो सकती हैं लेकिन इसका लाब भी है खासकर इंडो-पैसितिक और चीन से मकाबला करने के लिए हाले कि कमजोर मोदी सरकार पश्चिमी देशों के लिए जादा फाइदेमंध हो सकती है लेकिन वो ऐसा नहीं चाहते क्योंकि भारत के साथ सुरक्षा सयोग और राश्राइक सयोग नहीं उचाईयों पर पहुट रहा है वहीं कुछ प्रोफेसर्स मानते हैं कि राश्रपती डॉनाल रेगन के आर्थिक सरहाकार परिश्चत की पूर्व सदे से स्टीव हैंकि इस बात से सहमत है वह कहते हैं भारत ने खुद को दुनिया के सामने इस मुहावरे के साथ पीश किया है कि वो दुनिया का सबसे बड़ा लोक्तंत रहे लोक्तंत पे गिरावट की बाद के बावजूद भी इस मुहावरे की एहमियत बनी हुई है अंतरास्टि जंता की रूची महावरों पर जादा है अब ऐसे में फिलाल भारत के लोकतंत की सिते के बारे में अंतर राजिस्तर पर चिंताएं शाथ है अगर दुनिया भारत के लोकतंत को लेकर चिंतित है तो उस्ताती वो मोदी के नतित में भारत के आर्थिक महाश्रक्ति बूराजितिक शक्ति के तोर पर उभरने से प्रभावित भी होगी साल 2014 की बात है जब मोदी पहली बार सत्ता में आए तो भारत दुनिया के दस्वी सबसे वड़ी अर्थव्यवस्था थी अब भारत पांचमी सबसे बड़ी अर्थववस्ता है तो सालों में भारत जोमनी, ज्वापान, उपचारकर अमरिका और चीन के साथ सबसे बड़ी अर्थववस्ता बन सकती है भारत की बढ़ती वृद्धी के संभावना और लगातार बढ़ते बाजार से वैश्विक निवेश्कों की दर्चस्पी यहां बनी रहीगी लेकि भारत की आर्थिक काम्याबी के बावजूद यह अभी भी चीन के आकारकर केवल 20 वीश्टी है हाला की विश्टेश को कहना है कि भारत में तेजी बनाए रखी हुई है एक अरब 40 करोड लोगों की आबादी जो भारत को एक विशाल घरेलू बाजार बनाती है साथ प्रतीशत से ज्यादा की विकास दर और काम करने में सक्षम युवाओं की वज़ों से भारत निकट भविशे में एक महान शक्ती बनने के लिए का दर्श देश है वहीं कुछ अमारिका के एक्सपोर्ट कहते हैं कि भारत एक महाशक्ती बनने की इच्छा रखता है लेकिन अभी वो महाशक्ती है नहीं चीन के पास एक बड़ी आबादी और परियाप्त धंदौलत है भारत के पास आबादी तो है लेकिन परियाप ते संपत्ती नहीं क्या भारत अब सेंट रास्ट की सुरक्षा परिशद में 27 सीट के लिए जोर लगाएगा देखें यहाँ पर कुछ लोग का कहना है कि संभावना तो है लेकिन लगता नहीं है साफ तोर पर नहीं चीन मुख्य बादा हो सकती है जो अभी भारत का विरोध करता रहा है आपको इसके लिए P5 सुरस्ट की सहमति की जुरूत होगी आपके बोर्ड में 4 सा दसिया लेकि चीन इसका विरोध करता है विदेश नीती पर भारत का रोग उसकी रणीतिक स्वयत्ता पर आधारित है भारत की अमारिका और यूरोपे संके साथ मजबूर साज़ुदारी और रूस के साथ भी अतिहासिक सम्मंद है भारत को यूकरेन के खलाफ रूसी हमले का समर्थन करने के लिए उकसाया गया लेकिन भारत ने अपनी तटरस्ता बरकरा रखी है जहां तक की विदेशी मामलों की बाग है तो पियम मोदी के पास सुब्रमन्यम जैशंकर जैसे बढ़िया विदेश मंत्री है मोदी जैसंकर की जोड़ी रणीती को कुशलता पूर्वक संभालती है ये जोड़ी अधित में भारते विदेश नीती से प्रभावित नहीं होती और सफल भी रहते है इस बहस में जो दूसे सलहकार है या ये कहूँ कि विशेशग्य है विशलेशक है रूस और यूक्रेशन पर भारत की रणीती स्वेटा और उक्रेशन पर आक्रमन के लिए राजपति पुतिन की खुले तोर पर निंदा करनी से इंकार करना पश्चिमी देशों के लिहास से अच्छा नहीं रहा है इस बात के कोई संकेत नहीं है कि मोदी इस कारकाल में भी अपनी पुराने भारते दोस्ट पुतिन का साथ छोड़ेंगे लेकिन भारत की नीती विश्वामित्र और विश्वूरी के अपनी प्राचीन दर्शन पर आदारी थे ये गैर पश्चिम है लेकिन पश्चिम विरोधी नहीं है जैसे जैसे भात का बाकी दुनिया पर असर बढ़ रहा है पीम मोधी की नतित की परिक्षा होगी ताकि देश की उनपी रणनीती और टिकाव पुर सके अब अगले पांस साल में क्या बदलाव आएगा वैश्चिम के तौर पर प्रधान मत्री नरिंद्र बोधी के नेफित में ये देखना होगा एट नाइन में आज के लिए तना ही कलपिर लॉटेंगे किसी और मुद्धे पर बात करेंगे धन्यवाद